तो दोस्तों, बरसात का मौसम बस शुरू ही होने वाला है और बरसात में सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है वो होता है हमारे पौधों को, क्योंकि वो अक्सर धूप में और खुले में रखे होते हैं और जब नॉनस्टॉप बारिश होती है तो हमारे पौधे सड़ जाते हैं, उनकी जड़ें गल जाती हैं, पौधे ख़राब हो जाते हैं। तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ पंद्रह ऐसे ज़रूरी काम जो आप अभी भी कर सकते हैं और बरसात के दौरान भी कर सकते हैं। लेकिन अगर अभी कर लेंगे तो आपके पौधे जो हैं वो बिल्कुल भी सड़ेंगे, गलेंगे नहीं और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। जैसे ही हरियाली बनी रहती है आपके गार्डन में वैसे ही बनी रहेगी। तो कुछ काम तो ऐसे हैं जो आप अभी करें और कुछ काम ऐसे हैं जो आप बारिश के दौरान कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम उसमें एक ये है कि अगर आपने पौधों की रिपोर्टिंग करनी है, जो आप काफ़ी टाइम से सोच रहे थे पौधे रिपोर्ट करने की, तो उनको अभी रिपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये जून का महीना जो है ये इस टाइम पर ह्यूमिड वेदर हो जाता है काफ़ी, और अभी 18-19 जून हो चुकी है तो इस टाइम पर काफ़ी ह्यूमिडिटी भी है, कहीं-कहीं पर बारिश भी शुरू हो गई है, तो आप इस टाइम पर रिपोर्टिंग कर सकते हैं। दूसरा जो ज़रूरी काम है वो ये कि जितने भी पौधों की आप कटिंग लगाना चाहते हैं तो वो कटिंग भी अभी लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा मौसम है और आप 20-25 जून के बाद से कभी भी कटिंग्स लगा सकते हैं। 20 जून के बाद से आप कभी भी लगा लीजिए, तो वो कटिंग का काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं चलने के। इसके बाद में तीसरा जो बहुत ही कॉमन सेंस है कि जब तीसरा पॉइंट भी यही है कि जब बारिशें होती हैं और बरसात के मौसम होता है तो उस टाइम पर हमें पौधों में बिल्कुल भी लिक्विड fertilizer का यूज़ नहीं करना है। तो अक्सर मैं आपके साथ में बहुत ढेर सारे लिक्विड fertilizer यूज़ करके दिखाती रहती हूँ और बहुत सारे शेयर भी करती रहती हूँ, लेकिन आप बरसात के दिनों में अपना कोई भी लिक्विड fertilizer यूज़ ना करें, क्योंकि उससे कुछ फ़ायदा नहीं होता है। पानी के साथ-साथ हमारा जो लिक्विड fertilizer होता है वो भी निकल जाता है। और अगर आपको लिक्विड fertilizer देना ही है तो केवल तभी दें जब आपके पौधे या गमले की मिट्टी बिल्कुल सूखी हो। अगली टिप जो है, चौथे नंबर की टिप, वो ये कि अगर आपने कंपोस्ट बनानी है या आप कंपोस्ट बनाते हैं तो कंपोस्टिंग की तैयारी अभी कर दें, क्योंकि आजकल में ही अगर आप करना शुरू कर देते हैं तो आपकी कंपोस्ट जो है वो नेक्स्ट मंथ तक, मतलब जुलाई अगस्त तक बन करके बिल्कुल रेडी हो जाएगी और उसमें मच्छर मक्खी वगैरह नहीं लगेंगे, बशर्ते आप ढक करके रखें। तो ये देखिए, मैं हमेशा अपने घर में ही कंपोस्ट तैयार करती हूँ और ये लगभग एक से डेढ़ महीने में अच्छे से बन करके तैयार हो जाती है।
और इसमें किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती, जो चीज़ें हमें घर में मिल जाती हैं उसी से कंपोस्ट बना लिया जाता है। किचन वेस्ट का सबसे ज़्यादा यूज़ होता है और बाकी कुछ नई गार्डन की सॉइल है। और किस तरीके से कंपोस्ट बनाते हैं उस पर मेरे दो वीडियो हैं, आपको लिंक दे दूँगी ऊपर आई बटन पर जा कर के चेक कर सकते हैं। तो अगला टिप यही था कि कंपोस्ट बनाने की प्रोसीजर जो है वो आप अभी से शुरू कर दें। पांचवा टिप जो है वो ज़रूरी ये कि अगर आप अपने गार्डन में ट्रे गार्डनिंग का शौक़ रखते हैं, यानी कि अगर आप भी ट्रे गार्डनिंग करते हैं, मिनिएचर गार्डन आपने बना रखे हैं, या फिर मैंने भी जैसे आपके साथ में टोपियारी वगैरह शेयर की थी एक दो वीडियो में, तो अगर आपने भी बनाई हुई है तो इस तरह की ट्रे गार्डनिंग या फिर जो क्रिएटिव डिज़ाइन में आपने गमले या पौधे लगाए हैं उनको हमेशा की बारिश में रहने देने से हटाना चाहिए। यानी कि डायरेक्ट बारिश में हमेशा ना रखें, क्योंकि उससे उसकी खूबसूरती भी ख़राब होगी और पौधा भी जल्दी ख़राब हो जाएगा। इसके अलावा जो नेक्स्ट टिप है वो ये कि पौधों के गमलों के जो होल होते हैं वो चेक कर लीजिएगा अभी। ये काम अभी करने का है, तो गमलों के अगर होल नहीं है तो होल कर दीजिए, चाहे वो सीमेंटेड गमले हैं, प्लास्टिक के हैं, मिट्टी के हैं, जैसे भी हैं, उसमें होल ज़रूर होना चाहिए। और अगर आपके गमलों में होल नहीं है तो होल बना सकते हैं। तो ये वाली चीज़ भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा अगली टिप जो है वो बरसात के दिनों में अपने पौधों में किसी भी प्रकार की खाद ना दें। लिक्विड fertilizer तो मैंने आपके साथ में बताया ही था कि उसको नहीं देना है। किसी भी तरह की खाद को आपने अपने किसी भी पौधे में नहीं देना है। अच्छा, इसी के बाद में अगला जो टिप है जो ज़रूरी है वो ये कि जितने भी गमले हैं हमारे, अगर हम गमलों में पौधे लगा रखे हैं तो उन सभी गमलों को इस समय पर धूप में शिफ्ट कर देना चाहिए, क्योंकि क्या होता है जब बहुत सारी बहुत गर्मी पड़ रही है आजकल, उसके बाद में बरसातें भी कई बार तो ऐसा होता है लगातार तीन से चार दिन तक बारिश होती ही रहती है। ऐसे में गमलों की मिट्टी जो होती है वो सूख नहीं पाती है, लेकिन अगर हम गमलों को धूप में शिफ्ट कर देते हैं तो जो एक्स्ट्रा वाटर है वो भी ड्रेन आउट होता जाता है और गमलों की मिट्टी भी सूख जाती है, जिससे कि जो पौधे हैं वो फोटोसिंथेसिस फोटोसिंथेसिस का काम जो करते हैं, अपना खाना बनाने का जो काम करते हैं, धूप में अच्छे से कर पाते हैं और आपका जो पौधा है वो भी हरा भरा रहता है। तो इस चीज़ का भी आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं, ऐसे में जब भी धूप निकलती है तो अपने पौधों को धूप में ज़रूर रखना चाहिए।
एक चीज़ और है कह जो ज़रूरी है और बहुत ही नॉर्मल सी कॉमन सी चीज़ है वो ये कि जिन पौधों को कम पानी की ज़रूरत होती है, जैसे कि बहुत सारे पौधे हैं, जैसे कि क्रोटन है या फिर सकुलेंट प्लांट हैं या फिर हमारा जैसे जेड प्लांट वगैरह हैं, तो इस तरह के पौधों को बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है। और ये देखिए हाइब्रिड विंका भी है, तो हाइब्रिड विंका में बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है और अभी लगातार पाँच छः दिन की बारिश की वजह से मेरे सभी जो विंका के प्लांट थे, जो हाइब्रिड विंका था, वो ख़राब हो गया। इसके बाद में एक चीज़ और जो ज़रूरी है वो ये कि जितने भी गमलों के नीचे हमने अगर कोई ट्रे लगा रखी है, क्योंकि जो ट्रे लगाते हैं वो इसलिए लगाई जाती है, काफ़ी सारे फ्रेंड्स मुझे पूछते हैं कि गमलों के नीचे ट्रे क्यों लगाते हैं, तो वो इसलिए लगाई जाती है जिससे कि हमारा फर्श ख़राब ना हो और एक्स्ट्रा जो पानी होता है वो ट्रे में रह जाता है। और गर्मियों के दिनों में अगर हमने किसी गमले में ज़्यादा पानी डाल दिया तो वो क्या होता है, एक्स्ट्रा पानी उस टाइम तो निकल जाता है, ड्रेन आउट हो जाता है गमले के होल के थ्रू, लेकिन सारे दिन में वही पानी बूंद बूंद करके हमारे गमले को जितनी ज़रूरत होती है वो मिलता रहता है और उसके अंदर मिट्टी में नमी बनी रहती है, जिससे कि पौधा अच्छा रहता है। खासकर ये बहुत ज़्यादा गर्मियों के लिए होता है, तो बरसातों में इस ट्रे की ज़रूरत नहीं होती है, तो उसके नीचे जो ट्रे लगाई होती है उसको हमें इस टाइम पर हटा देना चाहिए। इसके अलावा अगली टिप जो है वो ये कि जितने भी इंडोर प्लांट हैं उनको हमेशा जब भी बारिश हो आप एक बार बारिश में ज़रूर रखें और उसके बाद में थोड़ी बहुत देर की बारिश होगी और उसके अंदर जब उसमें पानी मिल जाएगा तो फिर उसको हम रख देंगे अंदर वापस से, तो उनको बारिश में ज़रूर रखें। इसके अलावा नेक्स्ट टिप जो है वो ये कि जितने भी हमारे गमले होते हैं उसमें ज़्यादा पानी की वजह से बहुत सारे प्लांट्स की पत्तियाँ जो होती हैं वो पीली पड़ जाती हैं, तो उन पत्तियों को, जितनी भी पीली पत्तियाँ हैं उनको डेली बेसिस पर आपको निकालते रहना चाहिए, क्योंकि इस टाइम पर बहुत ज़्यादा फंगस वगैरह का खतरा रहता है और जो पत्तियाँ पीली होती हैं उसके ऊपर कीड़े मकोड़े इंसेक्ट्स वगैरह जो होते हैं वो बहुत बैठते हैं और इसी से हमारे पौधे में बहुत ज़्यादा बीमारियाँ लगने का खतरा रहता है। तो पीली पत्तियों को डेली बेसिस पर निकालते रहना चाहिए। अच्छा, अब बारहवें नंबर पर जो टिप है वो ये कि अपने पौधों को फंगस से बचाना चाहिए बरसात के दिनों में। जिन दिनों काफ़ी सारी बारिशें होती हैं तो उन दिनों क्या होता है कि पौधों में जो नीचे पत्तियां होती हैं, जो मिट्टी से टच होती हैं पत्तियां, उसकी वजह से, क्योंकि फंगस जो होती है वो मिट्टी से ही आती है और मिट्टी से अगर पत्तियां टच हो रही हैं तो उसमें फंगस पौधे में लगनी ही लगनी होती है। तो इसीलिए नीचे के साइड में जितनी भी पौधे की पत्तियां लगी हुई हैं, मिट्टी से टच हैं, उनको नीचे से कट करते रहना चाहिए।
इसके अलावा अगर आपके किसी भी पौधे में फंगस लग गई है तो मैं आपको उसके कई सारी चीज़ें बता रही हूँ, उनको आप रेगुलर बेसिस पर यूज़ करते रहें। जैसे कि हल्दी हो गया, हल्दी तो मैं हमेशा ही यूज़ करती रहती हूँ तो हल्दी को अपने पौधे के ऊपर स्प्रिंकल कर दिया कीजिए, जैसे कुछ कुछ दिनों के बाद में। सूखी हल्दी लीजिए मतलब नॉर्मल हल्दी लीजिए और हल्दी को पौधे के ऊपर स्प्रिंकल कर दीजिए। मिट्टी में भी डाल सकते हैं गमले की और उसके ऊपर भी छिड़क सकते हैं। तो ये हमारे कीटनाशक का काम करती है। इसके अलावा नीम तेल जो होता है, नीम का तेल कम से कम दो तीन ड्रॉप नीम का तेल लेकर के पानी में मिक्स कीजिए और उसको भी अपने पौधों के ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं, स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा एक चीज़ और बताऊंगी, हाइड्रोजन पेरोक्साइड अगर आप पूछेंगे किसी भी केमिस्ट शॉप पर, मेडिकल शॉप पर, तो वो इजीली अवेलेबल हो जाता है। तो एक से दो एम एल हाइड्रोजन पेरोक्साइड को आप एक लीटर पानी में मिला करके वो भी अगर स्प्रे करेंगे अपने पौधों पर तो वो भी काम करता है। तो ये तो केमिकल बेस वाला हो गया, लेकिन इतना हार्ड केमिकल नहीं है, तो उसको आप कम करें कम से कम पंद्रह से बीस दिन के लिए। मैं ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि काफ़ी सारे फ्रेंड पूछते हैं कि इससे नहीं हो रहा है या उससे नहीं हो रहा, तो केमिकल वाला भी बता दिया। वैसे मैं पर्सनली अपने पौधों पर केमिकल की चीज़ें यूज़ नहीं करती हूँ, मैं सिर्फ हल्दी या नीम तेल ही इस्तेमाल करती हूँ, उसी से हो जाता है। इसके अलावा जो राख होती है लकड़ी के कोयले की या चारकोल वाली, वो राख भी अगर अपने पौधों पर स्प्रिंकल कर देंगे तो काफ़ी हद तक आपको राहत मिलती है पौधों को। पंद्रहवें नंबर पर जो ज़रूरी टिप है वो ये कि ये काम अभी करें आप, अपने पौधों में जितनी भी मल्चिंग की हुई है उसको निकाल करके गमलों के अंदर अगर काफ़ी स्पेस है तो उसमें मिट्टी भर दीजिए। उससे क्या होगा कि जितना भी बारिश का पानी होगा वो गमले के अंदर ठहर नहीं पाएगा और आपका जो पौधा है वो बच करके रहेगा। तो बस आज की जानकारी इतनी ही थी। ये पंद्रह टिप्स आशा करती हूँ आपको पसंद। लाइक भी करें और शेयर भी करें। मैं जल्दी मिलूंगी आपसे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye, happy gardening.